नेताजी Subhas Chandra Bose एक भारतीय राष्ट्रवादी नेता थे जो ब्रिटिश शासन के खिलाफ भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में एक प्रमुख व्यक्ति थे। उनका जन्म तेईस जनवरी अठारह सौ सत्तावन को कटक, उड़ीसा, भारत में जानकीनाथ बोस और प्रभावती देवी के घर हुआ था। वो एक सुरक्षित और संप्रदाय परिवार से थे और उनके पिता एक वकील और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एक प्रमुख नेता थे। बोस ने अपनी पारंपरिक शिक्षा कटक के एक स्थानीय स्कूल में प्राप्त की और बाद में शहर के प्रोटेस्टेंट यूरोपीय स्कूल में दाखिला लिया। इसके बाद वह कटक के रेवेनशाह कॉलेजिएट स्कूल में पढ़ने चले गए। 1913 में उन्होंने मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण की और 1915 में उन्हें छात्रवृत्ति के साथ इंटरमीडिएट की परीक्षा उत्तीर्ण की। 1916 में बोस ने कलकत्ता विश्वविद्यालय के लिए प्रवेश परीक्षा उत्तीर्ण की और उन्हें प्रेसिडेंसी कॉलेज में भर्ती कराया गया, जहां उन्होंने दर्शन शास्त्र का अध्ययन किया। 1919 में बोस ने दर्शन शास्त्र में प्रथम श्रेणी ऑनर्स की डिग्री के साथ स्नातक की उपाधि प्राप्त की और उन्हें कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में अध्ययन के लिए प्रतिष्ठित राजेंद्र प्रसाद छात्रवृत्ति में सम्मानित किया गया। हालांकि 1920 में वह भारतीय सिविल सेवा परीक्षा में असफल हो गए। 1921 में बोस भारतीय सिविल सेवा परीक्षा में दोबारा शामिल हुए और उत्तीर्ण हुए, लेकिन अप्रैल 1921 में उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। इसके बाद बोस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हो गए और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया। वह महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू के करीबी सहयोगी थे, लेकिन बाद में वैचारिक मतभेदों के कारण उनसे अलग हो गए। उन्नीस सौ उनचालीस में उन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक नामक संगठन का गठन किया, जिसका उद्देश्य भारत में सभी ब्रिटिश विरोधी ताकतों को एकजुट करना था। द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान बोस ने जापानियों की मदद से भारतीय राष्ट्रीय सेना का गठन किया और सशस्त्र विद्रोह के माध्यम से भारत में ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने का प्रयास किया। हालांकि विद्रोह असफल रहा और बोस को अंग्रेजों ने गिरफ्तार कर लिया। बाद में वह जेल से भाग गए और जर्मनी भाग गए, जहां उन्होंने फ्री इंडिया सेंटर और इंडियन लीजन का गठन किया, जो भारतीय सैनिकों का एक समूह था जो जर्मन से सेना के साथ लड़े थे। 1943 में बोस ने जर्मनी छोड़ दिया और जापान की यात्रा की, जहां उन्होंने आज़ाद हिंद सागर का गठन किया और अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध की घोषणा की। उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय सेना का भी गठन किया, जिसने बर्मा अभियान के जापानियों के साथ लड़ाई लड़ी। अगस्त 1945 में ताइवान में एक विमान दुर्घटना में बोस की मृत्यु हो गई। उनकी मृत्यु की सटीक परिस्थिति अभी भी रहस्य और विवाद में डूबी हुई है। कुछ लोगों का मानना है कि हो सकता है कि उन्होंने अपनी मृत्यु का नाटक रचा हो। बोस एक करिश्माई नेता थे जो भारतीय स्वतंत्रता के लिए गहराई से प्रतिबद्ध थे। उन्हें भारत के एक राष्ट्रीय नायक के रूप में याद किया जाता है और उनकी विरासत आज भी कई भारतीयों को प्रेरित करती है।